नमस्कार जेहिंज अभरत वेलकम टो जेपुरोई साब सभी का बहुत बहुत स्वागत है मद्यप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग को अपशब्द बोलने के मामले में गिरफतार किये गए ओकेंद्र राणा जिनको कोल्ट द्वारा पांच दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया और जमानत रद्ध कर दी गई अब उनके समर्थन में उनके जो समर्थक हैं उनके चाने वाले आ गए हैं और आज सुबह उन्हें नो बजे जिस तरीके से ओकेंद्र राणा को रिहा करो जस्टिस फोर ओकेंद्र राणा के नाम से ट्वीटर ट्रेंड चलाया है ओकेंद्र राणा के समर्थन में ट्वीटर पे ये जो ट्रेंड करवाया गया है उनके जो समर्थक हैं वो लगातार मांग कर रहे हैं कि उनको जो गिरफतार किया गया है उनको रिहा किया जाए और खुद जीवन शिंग शेरपूर ने इस बात को लेकर वीडियो भी जारी किया था अपने लाइव में कहा था कि जो केंदर राणा ने किया है वो उन्हें नहीं करना चीए था लेकिन उनसे गलती हो गई है तो मुख्यमंत्री बड़ा दिल दिखा कर उन्हें माफ करें और कई नकई जो कारवाई हो रही है और 5 दिन का पुलिस रिमान्द दिया गया है और उसके बाद क्या जमानत होगी या नहीं होगी उसके बारे में भी आपको अपडेट बता दी जाएगी लेकिन फिलाल आज इस तरीके से ओकेंदर राणा के समर्थन में ट्विटर पे ट्रे किया जाए और इस मामले को लिकर ये एक बहुत जादा हाई प्रोफाइल मामला बन चुका है क्योंकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंग को लेकर ये मामला है और सीधा-सीधा मुख्यमंत्री से ये मामला जुड़ा हुआ है तो कहीं न कहीं उकेंदर राना के लिए मुश्किले शायद और बढ़ सकती हैं इस बारे में जो भी जानकारी सामने आएगी हम आपको बताते रहेंगे फिलाल तक पांस दिन के पुलिस रिमांट पर है और उसके बाद में कोर्ट में उनकी जमानत लगाई जाएगी और उसके बाद में पुलिस का क्या पक्स होता है और उनके जो पक्सकार वकील है उनका क्या पक्स होता है और कोर्ट का क्या फैसला होता है हर एक बात पर हमारी नजर है और हम आप तक हर खबर इस केस को लेकर और बाकि अन्य खबरे भी आप तक पहुंचाते रहेंगे चैनल के साथ जुड़े रहें जैहिन जैभारत